समिति ने 2023 में जो भी बारहवीं पास किए हैं उसके लिए स्कॉलरशिप के लिए Online शुरू कर दिया गया है। आज से आपका Online शुरू है, लेकिन आपको Online करने से पहले आपको देख लेना है क्या आप स्कॉलरशिप के लिए एलिजिबल है या नहीं है, यानी स्कॉलरशिप लिस्ट में क्या आपका नाम है या नहीं है, क्योंकि चार स्टेप में आपका Online जो है यहाँ पे मांगा गया है। स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है, अप्लाई फॉर स्कॉलरशिप और डिस्ट्रिक्ट वेरिफिकेशन है। उसके बाद कुछ डॉक्यूमेंट बताए गए हैं, तो डॉक्यूमेंट भी जानेंगे। सबसे पहले आपको ये भी जान लेना है कि आपका नाम जो है वो उस लिस्ट में है या नहीं, ठीक है। अगर आपका नाम उस लिस्ट में है तो यहाँ पे Online कर सकते हैं। पूरी जानकारी दिखाएंगे आपको, लिस्ट में नाम कैसे चेक करना है, Online अप्लाई कैसे करना है, शुरू से लेकर लास्ट तक इस वीडियो में बताने जा रहे हैं। तो एक भी स्टेप आपको सिंगल स्टेप मिस नहीं करना है, स्टेप बाय स्टेप पूरी जानकारी आपको देने जा रहे हैं। यहाँ पे Online करके खुद यहाँ पे बता रहे हैं स्टेप बाय स्टेप, तो पूरी वीडियो बस ध्यान से देखिएगा, सब कुछ जानकारी यहाँ पे दी जा रही है। Online करने का सबसे पहला स्टेप जो है वो आपको जो है अपना नाम जो है लिस्ट में यहाँ पे चेक कर लेना है, अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और अपना नाम डालना है। जैसे ही नाम डालेंगे आपको लिख देगा successful you are eligible to apply for scholarship. अगर ये लिख देता है तो आप यहाँ पे स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ आपका डिस्ट्रिक्ट का नाम लिख देगा और किस कॉलेज से है वो यहाँ पे आपको लिख देगा। उसके बाद क्लिक here to apply पे क्लिक करके आप अप्लाई कर सकते हैं। तो आइए स्टेप बाय स्टेप आपको बताते हैं कैसे आपको नाम चेक करना है। बिल्कुल ध्यान से देखेंगे, यहाँ से आपको थोड़ा सा भी स्किप नहीं करना है, वीडियो यहाँ से शुरू हो रही है। आपको वीडियो बहुत सारे मिलेंगे लेकिन बहुत लंबा स्टेप बता दिया गया है जिससे छात्र को कंफ्यूजन है। तो यहाँ पे मैं बिल्कुल शॉर्ट स्टेप में बताऊंगा और बिल्कुल 100% फाइनलाइज करके दिखाऊंगा, ठीक है। तो आपको बिहार हेल्प पे सर्च करना है और यहाँ पे बिहार हेल्प डॉट इन पे आना है। जैसे मैं बता रहा हूँ बिल्कुल ध्यान से देखिएगा, थोड़ा सा भी स्किप नहीं कीजिएगा यहाँ पे, ठीक है। अब देखिएगा यहाँ पे और स्कॉलरशिप पे आपको क्लिक करना है। कितनी आसानी से आप अपना नाम देख पाएंगे स्कॉलरशिप में, यहाँ पर मैं आपको बताऊँगा, ठीक है। जो भी यहाँ पे फर्स्ट डिवीजन से पास है वो यहाँ पे Online अप्लाई कर सकते हैं। लिंक यहाँ पे एक्टिव कर दिया गया है, तो इस पर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कुछ डिटेल दिए गए हैं, आप चाहे तो यहाँ पे पढ़ भी सकते हैं, नहीं तो डायरेक्ट आपको स्किप करके नीचे आ जाना है। जो पच्चीस हज़ार रुपये की Online अप्लाई यहाँ पे मांगा जा रहा है उसके लिए लिंक यहाँ पे एक्टिव हो गया है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे नीचे की ओर जा रहा हूँ, डायरेक्ट लिंक पे क्लिक करूँगा और आपको बताऊंगा कि आपका नाम उस लिस्ट में है या नहीं है, और है तो यहाँ पे कैसे आप Online अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ से बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप आपको दिखाया जा रहा है, बस यहाँ से आपको मिस नहीं करना है, एक एक नज़र यहाँ पे बना के रखिए। सबसे पहले देखिए, आप बहुत सारे छात्र यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको क्लिक नहीं करना है, यहाँ भी नहीं करना है, ठीक है। आपको सबसे पहले क्या करना है, तो सबसे पहले आपको यहाँ से check your name in list, ये आपको चेक करना है सबसे पहले यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद ये सब अभी चेक करने की कोई ज़रूरत आपको नहीं है, इसमें आपका टाइम वेस्ट होगा। डायरेक्ट आपको Online करने के लिए check your name in list पे आपको क्लिक करना है। आपका लिस्ट में आपका नेम है या नहीं है, बाकी जिला से आपको कोई मतलब नहीं है, ठीक है। अगर आपका नाम लिस्ट में है तो जिला में भी आपका नाम होगा। सबसे बड़ी बात कि लिस्ट में नाम होनी चाहिए, तो डायरेक्ट आपको मेन चेक कर लेना है आपको लिस्ट में नाम है अथवा नहीं है। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे डालना होगा। पहले आपको आर लिखना है, ठीक है।
जो रजिस्ट्रेशन कार्ड में आपका होगा। उसके बाद आपको डैश डालना है, ठीक है। उसके बाद देखिए सही से डालिएगा इस तरीके से, बावन सौ एक सौ एक, पूरी जानकारी देख लीजिए। यहाँ से करने के बाद आपको Online कैसे करना है वो भी मैं बताऊंगा, बस आपको पूरा देखना होगा। और अगर एक बार आप रॉन्ग कर देते हैं तो फिर आप एडिट करने में बहुत दिक्कत होता है। तो यहाँ पे बिल्कुल अच्छे से नाम डालना होगा। तो देखिए यहाँ पे मैंने रजिस्ट्रेशन नंबर डाल दिया और नाम यहाँ पे डाल दिया, ठीक है। अब यहाँ पे सर्च बटन पे क्लिक करेंगे। जैसे सर्च बटन पे क्लिक करेंगे देखिए बोल दिया है कि सक्सेसफुल, बधाई हो, आप जो है एलिजिबल हैं स्कॉलरशिप अप्लाई के लिए। आपका डिस्ट्रिक्ट का नाम और कॉलेज का नाम यहाँ पे लिख देगा। जैसे ही लिख देगा तो नीचे की ओर एक लिंक आएगा, देखिए कितना अच्छा से आप कर पाएंगे, क्लिक here to apply, इस लिंक पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। लेकिन लिंक पे क्लिक करने से पहले एक स्टेप आपको बता देते जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आपके पास क्या-क्या होना चाहिए, क्योंकि अगर आप इस पे क्लिक कर देंगे तो फिर बैक नहीं आ पाएंगे आप, ठीक है। तो ये क्लिक करने से पहले आपको एक स्टेप है वो यहाँ पे आपको दिखा देते हैं। ठीक है, यहाँ पे कुछ डिटेल्स जो है वो आपको यहाँ पे समझाए गए हैं, तो उस डिटेल्स पे पहले आपको यहाँ पे फोकस कर लेना है क्योंकि गलत नहीं होना चाहिए। सबसे पहले देखिए यहाँ पे बोला गया है कि आपका बैंक अकाउंट और आईएफएससी कोड और आधार संख्या जो है अब वो आपके द्वारा सही डालना चाहिए, यानी आप ही के बैंक अकाउंट का होगा। किसी का ज्वाइंट बैंक अकाउंट है या आपके स्टेट से बाहर स्टेट का बैंक अकाउंट है, यानी कि अगर आप बिहार से हैं और आप किसी अन्य स्टेट का बैंक अकाउंट खुलवा रखे हैं तो वो बैंक अकाउंट नहीं डालना है, आपको बिहार का ही बैंक अकाउंट नंबर डालना है और आपके नाम पे होना चाहिए। मैं इस बैंक, बैंक को योजना पूरी होने तक कार्यरत रखूंगी, यानी बैंक आपका चालू रहना चाहिए, ठीक है। उसके बाद ये भी आपको होना चाहिए कि टेन प्लस टू के समय आप मैरिड नहीं होने चाहिए। अगर आप शादीशुदा हैं तो आपको पैसा नहीं मिलेगा। अगर आप गलत जानकारी भरते हैं, शादीशुदा होते हुए खुद को यहाँ पे बैचलर दिखाते हैं तो आपके ऊपर कार्रवाई की जा सकती है, ठीक है। उसके बाद आपका बिहार का निवासी होना जरूरी है। आधार संख्या को स्वेच्छापूर्ण दे रहे हैं, अगर बिहार के निवासी नहीं हैं तो भी आप इसके लिए Online Apply नहीं कर सकते हैं, ठीक है। इतना कर लेने के बाद आपको कंटिन्यू करना है। सब कुछ जान गए कि आपको यहाँ पे आधार कार्ड और बैंक अकाउंट नंबर खुद का होना चाहिए, ठीक है, और इसी स्टेट का यानी बिहार का ही होना चाहिए, और आईएफएससी कोड और बैंक अकाउंट नंबर बिल्कुल सही डालना है, और बैंक में नाम की स्पेलिंग वही होनी चाहिए जो आपके आधार कार्ड पे नाम की स्पेलिंग है, और साथ ही साथ जो आपके मैट्रिक के मार्कशीट पे नाम की स्पेलिंग है, एक भी अक्षर वहाँ पे मिस नहीं होना चाहिए, ना ही आपका और ना ही आपके पिताजी का, ठीक है। क्योंकि अगर एक ही स्पेलिंग मिस होगा तो आपको लास्ट में वेरिफिकेशन बैंक के द्वारा नहीं किया जाएगा और आपका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा, ठीक है। अब देखेंगे यहाँ पे Online कैसे करना। तो अब मैं वहीं वापस आ गया हूं जहां पे मैंने successful you are eligible to apply for scholarship पे क्लिक किया था, ठीक है। वहीं से स्टेप आगे बढ़ेगा और क्लिक here to apply पे क्लिक करना है। सारे दिशा निर्देश आप यहां पे समझ गए हैं, ठीक है। तो देखिए कितने शॉर्ट तरीके से आप यहाँ पे Online Apply कर पाएंगे। अब यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है कि यही आपका पेज खुल जाएगा जो मैंने अभी आपको बताया, वो पेज यहाँ पे आपको खुल जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे चेक बॉक्स पे आपको इस तरीके से क्लिक करना है, इस तरीके से आपको चेक बॉक्स पे सारा क्लिक कर देना है। सारी जानकारी आप समझ गए हैं, ठीक है। चार स्टेप में आपका यहाँ पे ऑनलाइन है। अभी रजिस्ट्रेशन होगा, फिर डिपार्टमेंट बैंक वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद स्कॉलरशिप के लिए ऑनलाइन करना होगा, उसके बाद आपका जिला वेरिफिकेशन होगा, ठीक है। तो यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरीके का फॉर्म आ जाएगा, ठीक है, जहाँ आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है जो मैंने अभी डाला है। उसके बाद अपना स्टूडेंट नाम डालना है, अपने पिताजी का नाम डालना है जो भी आपके फॉर्म पे लिखा हुआ है, मार्कशीट पे जो आपका लिखा हुआ वही spelling, date of birth, total marks, आपको इंटर में कितने मार्क्स मिले, ठीक है, आप यहाँ पे बदल नहीं सकते हैं, मैरिड में नो ही रखना है। उसके बाद आधार कार्ड में जो आपका नाम है वो यहाँ पे डालना है, ठीक है, आधार नंबर आपको डालना है, डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे डालना है, ठीक है। उसके बाद वेरीफाई आधार नंबर पे क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल पे एक मैसेज आएगा, ठीक है, तो वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद मोबाइल नंबर यहाँ पे डालना है और जनरेट ओटीपी पे करना है, तो आपके मोबाइल पे एक ओटीपी जाएगा तो आपका वेरिफिकेशन हो जाएगा, यहाँ पे बोलेगा ओटीपी डालिए। उसके बाद ईमेल, ईमेल आईडी डालना है और उसके बाद जनरेट ओटीपी, तब इस पर क्लिक कीजिएगा तो ओटीपी जाएगा जो आपके मेल पे जाएगा, वहाँ से भी आपको ओटीपी यहाँ पे डालना होगा। उसके बाद बैंक का आईएफएससी कोड डालना है, bank account should be of Bihar, bank account आपका बिहार का ही होना चाहिए। वेरीफाई आईएफएससी कोड करेंगे, उसके बाद बैंक का नाम डालेंगे, बैंक का अकाउंट नंबर, अकाउंट नंबर को दो बार डालना है, दोनों सही डालना है। उसके बाद प्रीव्यू बटन पे क्लिक करना है कि सारी जो इन्फॉर्मेशन डाली गई है वो आपके द्वारा सही है या नहीं है। अगर सही है तो आपको सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। तो इस तरीके से रजिस्ट्रेशन जो है वो आपका डन हो जाएगा, ठीक है, रजिस्ट्रेशन आपका डन हो जाएगा। और जैसे आप यहाँ पे बैंक वेरिफिकेशन के लिए जब बैंक डिटेल डाले हैं तो बैंक वेरिफिकेशन भी आपका जो है वो यहाँ पे क्लियर हो जाएगा, ठीक है, ये दो स्टेप क्लियर हो जाएगा। तो उसके बाद अप्लाई फॉर स्कॉलरशिप फाइनलाइज पे आपको क्लिक करना है, ठीक है, तो ये आप कीजिएगा। उसके बाद अप्लाई फॉर स्कॉलरशिप फाइनलाइज पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने स्कॉलरशिप का फॉर्म भरना आ जाएगा, जो कि बिल्कुल आसान है, ठीक है। उसमें आपको सारी डिटेल्स जैसे मैंने अभी बताया है उस तरीके से आपको फिल करना है और सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। सबमिट बटन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से कोई काम नहीं करना है। डिस्ट्रिक्ट वेरिफिकेशन जो है वो आपका ऑटोमेटिक होगा। डिस्ट्रिक्ट वेरिफिकेशन की बात की जाए तो वो ऑटोमेटिक हो जाएगा। कब आपको पता चलेगा कि आपका डिस्ट्रिक्ट वेरिफिकेशन हो गया है, तो देखिए यहाँ पे यूजर आईडी और पासवर्ड आने के सात दिन के बाद अंदर को फाइनल कर लेना है। देखिए अब मान लीजिए कि अभी आप यूजर आईडी और पासवर्ड ले लिए और सब सब पूरा फॉर्म फाइनल नहीं किए, सात दिन हो गया, तो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो सारी डिटेल एक साथ करना है आपको, बैंक अकाउंट खुलवा लीजिए, उसके बाद ठीक है एक एक प्रोसेस जैसे मैं बताया हूँ, क्योंकि सात दिन में आपका नहीं होता है तो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। तो सारी जानकारी यहाँ पे दे दी गई है और मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी आप चालू रखना स्टूडेंट का ही होना चाहिए, नहीं तो बाद में अगर आपको मैसेज आएगा तो आपको पता नहीं चलेगा, ठीक है। और यहाँ पे बहुत फास्ट काम किया जा रहा है, जल्दी से जल्दी ऑनलाइन करें। लास्ट डेट का वेट बिल्कुल नहीं करें, क्योंकि लास्ट डेट में आपका सर्वर जो है वो आपका बिजी हो जाएगा और आपका काम नहीं होगा। Due to excess load on server you may miss to finalize on last day, so don't wait for last day of application. Application के लिए लास्ट डेट का इंतजार ना करें। तो आई थिंक सारी जानकारी यहाँ पे समझा दी गई है स्टेप बाय स्टेप, तो बिल्कुल फ़ायदा उठाएं और पच्चीस हज़ार रुपये की स्कॉलरशिप की राशि है और आपके बैंक अकाउंट में ऑटोमेटिक चली जाएगी, आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना है। ठीक है गाइज, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जो भी अपडेट आएगी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और यहाँ पे Telegram Group ज्वाइन कर लीजिएगा ताकि आगे भी कोई दिक्कत आपको ना हो। स्कॉलरशिप कब आएगा सारी जानकारी इस चैनल पे आपको मिलती रहेगी सारी वीडियो।